Hello friends, welcome back my YouTube channel drawing 78। आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे इस आलेखन को कलर करना, जिसको कि मैंने पिछले वीडियो में बनाया था। आलेखन को बनाने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखिए, इस आलेखन को कलर करने के लिए मैं इस्तेमाल करूंगा कैमल का पोस्टर कलर। इसमें छः रंग होते हैं। मैं इस रेड कलर से आलेखन का बैकग्राउंड कलर करूंगा। आलेखन के धरातल को रंगने के लिए हमने रेड कलर ले लिया है प्लेट में और ब्रश लिया है कैमलिन कंपनी का थ्री नंबर का। पोस्टर कलर को गाढ़ा ही लगाया जाता है, अर्थात इसमें हम पानी बहुत ही कम मिलाएंगे। कलर करते समय हम बड़ी सावधानी से कलर करेंगे। पहले तो हम किनारों को कलर कर लेंगे, बाद में बीच में कलर को जल्दी जल्दी भर देंगे। इसी प्रकार हम पूरे आलेखन के धरातल को कलर करते जाते हैं। जब आलेखन के धरातल को गहरे कलर से कलर किया जाता है तो बहुत ही सावधानी से ब्रश चलाना पड़ता है, ताकि फूल पत्तियों के अंदर न जाने पाए कलर। मैंने अपने इस चैनल पर लगभग सभी प्रकार के आलेखन और स्मृति चित्रण के वीडियो डाल रखे हैं। आप हमारे चैनल पर जाकर आवश्यकता अनुसार उन वीडियो को ज़रूर देखें। वृत्त के किनारे को कलर करते समय भी हमें बहुत सावधानी रखनी पड़ती है, ताकि कहीं ब्रश से रंग बाहर न लग जाए। इस प्रकार बड़ी ही सावधानी से पहले तो आलेखन के धरातल को कलर कर लिया जाता है, उसके बाद फिर फूल, कलियों और पत्तियों को कलर किया जाएगा। तो इस प्रकार आलेखन का धरातल लगभग रंग कर पूरा हो गया है। अब हम फूल को रंगेंगे। देखिए, फूल की इन नीचे वाली पंखुड़ियों को कलर करने के लिए हमने येलो कलर में हल्का सा रेड मिलाया है। ज़्यादा रेड नहीं मिलाएंगे, वरना बैकग्राउंड भी रेड कलर का है तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। इस प्रकार हम एक एक करके फूल के नीचे वाली पंखुड़ियों को हल्का ऑरेंज कलर से कलर कर लेते हैं। बाद में फूल की ऊपर वाली पंखुड़ियों को प्योर येलो कलर से कलर करेंगे।
इसी पीले कलर से ही हम कली की इन पंखुड़ियों को भी कलर कर लेते हैं। इसी कलर से ही हम इन छोटी वाली कलियों में भी जो थोड़ी थोड़ी पंखुड़ियाँ दिखाई दे रही हैं, कलर कर लेंगे। अब हमने सफ़ेद में थोड़ा सा लाल रंग मिलाकर उससे इन पंखुड़ियों की आउटलाइनों को बना देते हैं। इसके लिए हम ज़ीरो नंबर का ब्रश इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही कली में भी आउटलाइनों को पिंक कलर से ही बना लेते हैं। इसी ज़ीरो नंबर के ब्रश से चाहे तो आप पंखुड़ियों पर भी बारीक सफ़ेद लाइनें बना सकते हैं। अब देखिए हमने पीले में थोड़ा सा हरा रंग मिलाया है। इससे हम आधी आधी पत्तियों और आधी आधी टहनियों आदि को कलर करेंगे। इस प्रकार एक एक आकृति को छोड़कर हम हल्के हरे से कलर करते जाएंगे। इस पत्ती के भी आधे हिस्से को हल्के हरे से कलर कर लेंगे, शेष हिस्से को बाद में गहरे वाले से कलर करेंगे। ऐसे ही हम आधी आधी पत्तियों और टहनियों आदि के आधे आधे हिस्सों को हल्के हरे से कलर करते जाते हैं। ऐसे ही हम इस पत्ती के आधे हिस्से को हल्के हरे वाले से कलर करेंगे। पहले तो किनारे पर सावधानी से लगाएंगे रंग, उसके बाद बीच में जल्दी से भर देंगे। इन दो टहनियों में से एक को हम हल्के हरे से कलर कर देंगे, जबकि बाद में दूसरी को गहरे वाले से कलर करेंगे।
इस प्रकार पत्तियों और टहनियों के आधे आधे हिस्सों को हमने हल्के वाले हरे से कलर कर लिया है। शेष बचे हिस्सों को अब हम गहरे वाले हरे से कलर करेंगे। इस वाले हरे रंग में भी हमने पीला रंग मिलाया है, लेकिन पहले वाले की अपेक्षा कम पीला मिलाया है। इस प्रकार आलेखन में पत्तियाँ और टहनियाँ कलर हो चुकी हैं। अब हम इनके आउटलाइन को गहरे हरे से कलर करेंगे। इसके लिए हमने प्योर हरा रंग शीशी से निकाल लिया है। इसमें हम कोई दूसरा रंग नहीं मिलाएंगे। आउटलाइन बनाने के लिए हम जीरो नंबर के ही ब्रश का प्रयोग करेंगे। इसी गहरे वाले हरे से हम पत्तियों के बीच में सिराएं भी बना देंगे। इस प्रकार पत्तियों और टहनियों में हमने गहरे हरे रंग से आउटलाइनें बना दी हैं। अब फूल के मध्य भाग को कलर करने के लिए हमने लाल रंग में थोड़ा सा काला मिलाया है। इसी बचे हुए कलर से हम वृत्त की आउटलाइन को भी बना देते हैं।
अब गाढ़े सफ़ेद रंग से ज़ीरो नंबर के ब्रश से एक दूसरे को क्रॉस करती हुई ये बारीक लाइनें हम बना देते हैं, जिससे कि फूल देखने में और भी आकर्षक लगने लगता है। पुष्प के पुंकेसर आदि दिखाने के लिए हम गहरे लाल रंग से बिंदियाँ रख देते हैं। पत्तियों को और भी अधिक आकर्षक दिखाने के लिए इन गहरी हरी लाइनों के बगल में हम गाढ़े सफ़ेद रंग से ज़ीरो नंबर के ब्रश से लाइनें खींच देते हैं। अगर आपको वृत्त में सूरजमुखी के आलेखन को कलर करने का यह तरीका पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, मित्रों में शेयर करें और चैनल को भी हमारे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।